हेलो फ्रेंड्स, learning ka nya andaaj में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे abresive jet machining के बारे में। Abresive jet machining एक नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग प्रोसेस है। Abresive jet machining क्या होता है और इसके वर्किंग प्रोसेस को हम लोग डायग्राम के थ्रू समझेंगे। सबसे पहले दोस्तों, आप इसके नाम से ही इसके बारे में पता कर सकते हैं तथा ये अन्य मशीनिंग प्रोसेस से कैसे अलग है वो भी आप इसके नाम से ही पता कर सकते हैं। देखिए, abresive jet machining यानी एब्रेसिव यानी इसमें एब्रेसिव पार्टिकल्स का इस्तेमाल किया गया है, जैसे कि सिलिका, कोरंडम या फिर अन्य हार्ड सरफेसेस पार्टिकल्स जो होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। ये जेट के रूप में, यहाँ पे जेट लिखा हुआ है, यानी जेट के रूप में फ्लो करता है, जेट के रूप में फ्लो करता है और इसको जो भी वर्कपीस होता है उसके ऊपर में एब्रेसिव को जेट के रूप में उस पर स्ट्राइक किया जाता है, उससे हमारा मशीनिंग होता है। मशीनिंग बोले तो मेटल को रिमूव किया जाता है। अब इसके बारे में आ, पढ़ते हैं डिफिनीशन क्या है। अगर डिफिनीशन बोला जाए तो abresive jet machining एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें एयर, ठीक है, एयर जो कि प्रेशराइज एयर रहेगा और वर्कपीस एयर और एब्रेसिव पाउडर को मिक्स किया जाता है और उसको हाई प्रेशर को हाई प्रेशर एयर और एब्रेसिव पार्टिकल का मिक्सचर नोजल के थ्रू फ्लो किया जाता है, किस पे, वर्कपीस के ऊपर, और बार बार उस पे स्ट्राइक करके यानी वर्कपीस के जो मटेरियल है यानी सरफेस है उस पे स्ट्राइक करके वहाँ के मेटल को रिमूव करता है abresive jet machining, यही इसका प्रोसेस होता है। अब इसमें कौन कौन से कंपोनेंट इस्तेमाल किया जाते हैं यानी किस किस चीज़ों से मिलकर बना होता है, तो देखिए गैस सप्लाई की जरूरत पड़ती है, filter, pressure gauge, regulator, mixing chamber, nozzle, इन सब चीज़ों की जरूरत पड़ती है। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जैसे कि गैस का प्रेशर जो होता है वो दो से आठ kilogram force per centimetre square होता है। इसमें जो मिक्सिंग चैम्बर होता है उसमें पचास हर्ट्ज का वाइब्रेशन होना चाहिए, ठीक है। और जो मिक्सिंग करने के बाद में एयर और एब्रेसिव का जो मिक्सर मिक्सिंग है वो उसका जो वेलोसिटी है, ठीक है, हॉज के थ्रू जो वेलोसिटी है उसमें हॉज में उसका वेलोसिटी होता है एक सौ पचास से तीन सौ मीटर पर मिनट। ये इसके कुछ नोमेनक्लेचर है, आप इसको भी थोड़ा देख लीजिए। देखिए ये है इसका डायग्राम, आप इसके डायग्राम से इसकी सारी चीज़ें पता कर सकते हैं। देखिए ये है गैस सप्लाई। गैस सप्लाई को सबसे पहले फिल्टर के थ्रू फ्लो करते हैं ताकि इसमें कुछ कचरा वगैरह रहता है तो ये यहाँ पे फिल्टर हो जाएगा। फिर ये जाएगा यहाँ से रेगुलेटर के थ्रू इस चेम्बर में, मिक्सिंग चेम्बर में। यहाँ पे रेगुलेटर लगा होता है, ये प्रेशर गेज लगा होता है जो कि प्रेशर को बताता है, गैस के प्रेशर को। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें गैस का प्रेशर जो होता है दो से लेके यहाँ पे देखते हैं दो से लेके आठ kilogram force per centimetre square इसमें प्रेशर होता है। अब देखिए ये जो है मिक्सिंग चैम्बर, मिक्सिंग चैम्बर में क्या होता है, यहाँ पे एब्रेसिव पार्टिकल होते हैं। अब इसमें गैस गया, ठीक है, हाई प्रेशराइज गैस गया, तो इसमें जो मिक्सिंग चैम्बर है उसमें गैस और एब्रेसिव का जो पार्टिकल होता है वो इस हौज के थ्रू, यहाँ पे हौज लगा होता है, हौज के थ्रू यहाँ पे फ्लो होगा, ठीक है, और नोजल के थ्रू यहाँ से बाहर निकलता है। जब नोजल का मुंह क्या कैसा होता है, संकुचित होता है, तो क्या होगा, इसका प्रेशर और बढ़ेगा और जैसे ही नोजल के मुंह के थ्रू बाहर निकलेगा तो इसका वेलोसिटी बहुत ही तेज़ हो जाता है। और कितना वेलोसिटी होता है मैंने बताया यहाँ पे डेढ़ सौ से लेके तीन सौ मीटर पर मिनट के इसका वेलोसिटी होता है। अब इसमें एब्रेसिव पार्टिकल होते हैं, हाई प्रेशर होता है, तो क्या होगा, हाई प्रेशर जो एब्रेसिव है वो जेट के रूप में बाहर की तरफ आते हैं, बाहर आते हैं, और वर्कपीस के जो भी सरफेस रहेगा, जो भी सरफेस के सरफेस के जो पार्टिकल्स होते हैं वहाँ के रिमूव कर देता है, रिमूव करता है और वो फ्लो के रूप में ये बाहर निकल जाते हैं। और यहाँ से हमको जो शेप देना रहता है वर्कपीस में वो शेप हमको मिल जाता है। ये इसका सिंपल प्रोसीजर है। अब इसके बात की जाए इसके एप्लीकेशंस की, यानी abresive jet machining कहाँ इस्तेमाल किया जाते हैं, इसके क्या एप्लीकेशंस हैं, तो देखिए इसका इस्तेमाल किया जाता है कटिंग स्लॉट्स और थिन सेक्शन, थिन सेक्शंस को काटने में या, या फिर कोई स्लॉट्स है उसको काटने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ड्रिलिंग ऑपरेशन में इस्तेमाल किया जाता है। और भी जैसे कोई क्लीनिंग पर्पज़ से भी कोई देखेंगे आप हार्ड सरफेसेस, गंदा सरफेस होता है तो उसको पॉलिश करने में यानी उसको क्लीनिंग करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी ऊपर के एक लेयर को रिमूव कर दिया जाता है। आ, उसके बाद इसका इस्तेमाल किया जाता है ग्लास सिलेंडर में मार्किंग करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और भी सुपर एलॉय की मशीनिंग या फिर रिफ्रैक्टरी मटेरियल की मशीनिंग करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी बात की जाए इसके एडवांटेज के बारे में, यानी क्या इसके लाभ होते हैं, तो देखिए ये जो abresive jet machining है ये surface finish can be obtained smooth. इससे जो हमारे जो मशीनिंग से जो हमको सरफेस मिलता है वो काफ़ी स्मूथ मिलता है, कॉस्ट इसका काफ़ी लो होता है, और ये ability to cut fragile and heat sensitive material without damage. तो इसका जो एबिलिटी योग्यता होती है वो फ्रेगाइल कट करने में होता है, और heat sensitive material without heat sensitive material को भी ये बिना कोई डैमेज किए हुए आराम से इसको मेटल को रिमूव कर सकता है, ठीक है, हार्ड और ब्रिटल मटेरियल को रिमूव कर सकता है। अब इसका डिसएडवांटेज के बारे में जानते हैं। डिसएडवांटेज ये है कि इसका जो कटिंग का जो रेट होता है, फ्लो रेट, ठीक है, रिमूवल रेट, वो जो होता है बहुत कम होता है, लो होता है। इसका मशीनिंग जो एक्यूरेसी होती है वो भी पुअर होती है। चूँकि इसमें एब्रेसिव पार्टिकल का इस्तेमाल किया गया है तो इसमें जो नोजल्स होते हैं वो बहुत तेज़ी से नो वियर हो जाते हैं, घिस जाते हैं।
सॉफ्ट मटेरियल इस, इसको हम लोग मशीनिंग नहीं कर सकते हैं abrasive jet machining के थ्रू, ठीक है। ओनली हार्ड मटेरियल को ही लोग मशीनिंग कर सकते हैं। Additional cleaning of work surface is required to the sticking the striking sticking the abrasive grains of the soft material. देखिए इसके लिए वर्क सरफेस जो होना चाहिए या जो वर्क पीस होना वो साफ होना चाहिए, ठीक है। एडिशनल क्लीनिंग प्रोसेस के थ्रू साफ सुथरा होना चाहिए। तो ये हुआ दोस्तों abrasive jet machining के बारे में। उम्मीद है दोस्तों abresive jet machining आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि ऐसे वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहे। Thanks for watching.